मॉर्निंग। आज डिस्कस करते हैं personality की Type approach में Greek and modern classification है अप्रोच। इससे पहले हमने Ancient Indian approach को डिस्कस किया था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Greek and modern approach यहाँ पे Hippocrates से लेकर के जो मॉडर्न व्यूज़ हैं ट्वेंटी सेंचुरी के जितने भी Type approach से रिलेटेड साइकोलॉजिस्ट हैं, उनको यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। इसको, इसके अंदर Hippocrates, Roston और Viola को, वहीं मॉडर्न व्यू में अगर देखा जाए बॉडीली करेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे Kretschmer और Sheldon, वहीं साइकोलॉजिकल करेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे jung, Spranger, Holland, Friedman and Rosenman. तो यहाँ पे हम Hippocrates टू Sheldon इतना पोर्शन डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सेशन में हम jung से लेकर के फ्रीडमैन और रोजनमैन को डिस्कस करेंगे। तो ये देखते हैं Hippocrates. Hippocrates 460 बीसी में पैदा हुए और 370 बीसी में इनकी डेथ हो गई थी। इनको फादर ऑफ मेडिसिन के नाम से भी जाना जाता है। इनका सिद्धांत एम्पेडिकल्स की फिजिकल थियरी, एम्पेडिकल्स के भौतिक सिद्धांत पर आधारित था। एम्पेडिकल्स का मानना था जो संसार है वो चार तत्वों पृथ्वी, वायु, अग्नि और जल से मिलकर बना है। तो इसी को आधार मानते हुए Hippocrates ने भी ये कहा कि जो भी शरीर है व्यक्ति का वो चार तरह के फ्लूइड या द्रव्यों से मिलकर के बना हुआ है, जिसमें कि श्लेष्म या फ्लेम, ब्लैक बाइल काला पित्त, ब्लड या रक्त और येलो बाइल पीला पित्त, ये चारों ही तत्व हर एक व्यक्ति के अंदर होते हैं और इन्हीं से हर एक व्यक्ति का व्यक्तित्व बनता है। लेकिन इन्होंने कहा कि इनमें से जिस फ्लूइड की, जिस द्रव्य की डोमिनेंस होती है, ज़्यादा प्रभावशीलता होती है, उसी तरह का टेम्परामेंट स्वभाव व्यक्ति प्रदर्शित करता है और उसी तरह का उसका personality टाइप होता है, व्यक्तित्व का प्रकार होता है। अगर उसके अंदर फ्लेम ज़्यादा है तो फ्लैगमेटिक होगा, ब्लैक बाइल ज़्यादा है तो मेलनचोलिक होगा, ब्लड ज़्यादा है तो सैंग्विन और वहीं येलो बाइल ज़्यादा है तो कोलेरिक टाइप की उसकी personality होगी। तो Hippocrates के Type theory में टाइपोलॉजी हो गई phlegmatic, melancholic, sanguine and choleric. वहीं इन इस तरह की फ्लूइड की डोमिनेंस की वजह से व्यक्ति का स्वभाव किस तरह होगा, अगर फ्लैगमेटिक है तो वो cold, calm, slow and sluggish, slow और स्लगिश एंड इंडिफरेंट होगा। वो क्या होगा, शांत रहने वाला होगा, ढीला ढाला होगा और उदासीन होगा। तो इसको फ्लैगमेटिक या श्लेष्मिक में इन्होंने कहा। अगर उसमें ब्लैक बाइल ज़्यादा है उसके शरीर में तो मेलेंचोलिक होगा, कोपशील, उसका स्वभाव bad temper, dejected, sad, depressed, pessimistic, deplorable and self involve. बुरे स्वभाव का, खिन्न रहने वाला, उदास रहने वाला, तनाव में रहने वाला, निराशावादी, निंदनीय होगा और स्वयं में खोए रहने वाला व्यक्ति होगा अगर उसके अंदर ब्लैक बाइल ज़्यादा होगा। वहीं अगर उसके अंदर ब्लड ज़्यादा है तो सैंग्विन, उत्साही टाइप का व्यक्ति, light hearted, optimistic, happy, hopeful and accommodating, प्रसन्नचित्त रहने वाला, प्रसन्नचित्त होगा जिसका, आशावादी, खुश और समायोजनशील होगा, नई परिस्थितियों नए व्यक्तियों के साथ समायोजन करने की उसकी क्षमता अच्छी होगी। वहीं अगर उसके अंदर पीला पित्त या येलो बाइल ज़्यादा होगा तो उसकी personality कोलेरिक टाइप होगी। कोलेरिक मतलब गुस्से वाला, गुस्से स्वभाव का और विवादी तरह का व्यक्ति। तो इसका जो करेक्टरिस्टिक्स होंगे, irritable, angry but passionate, strong with active imagination, चिड़चिड़ा होगा, गुस्सैल और जोशीला होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, मजबूत होगा और उसके अंदर एक्टिव इमेजिनेशन की क्षमता होगी, कैपेसिटी होगी। वहीं वो बेचैन रहने वाला व्यक्ति भी होगा, क्योंकि गुस्सैल है, चिड़चिड़ा है तो रेस्टलेस भी होगा। तो ये चार तरह के फ्लूइड्स जिसकी डोमिनेंस ज़्यादा, उस तरह की व्यक्ति की personality टाइप। तो इस तरह से Hippocrates ने अपना Type theory दी थी। इसके बाद आती है Roston 1824। इन्होंने चार तरह के, इन्होंने भी बॉडी फिजिक के आधार पर, डील डॉल के आधार पर शरीर के चार तरह के इन्होंने व्यक्तित्व के प्रकार बताए। सेरेब्रल टाइप प्रमस्तिष्कीय प्रकार, मस्कुलर टाइप पेशी प्रकार, डाइजेस्टिव टाइप आत्मसातकरणी प्रकार और रेस्पिरेटरी टाइप। अगर सेरेब्रल टाइप का व्यक्ति है तो लीन एंड टॉल होगा, मस्कुलर है तो मस्कुलर एंड एथलेटिक होगा, डाइजेस्टिव टाइप है तो फैटी एंड राउंड फिगर होगा उसका, रेस्पिरेटरी टाइप है तो मिक्स्ड फिजिक होगी। मिक्स्ड किसकी? सेरेब्रल, मस्कुलर और डाइजेस्टिव टाइप की तीनों को अगर मिला दिया जाए तो रेस्पिरेटरी टाइप बनेगा। वहीं Viola ने Roston के क्लासिफिकेशन को थोड़ा और मॉडिफाई करने की कोशिश की और इन्होंने इन चार प्रकारों को तीन प्रकारों में कन्वर्ट किया 1909 में, और इन्होंने कहा microsplanchnic, normosplanchnic and macrosplanchnic. Microsplanchnic cerebral type था, नॉर्मोस्प्लैंकिक मस्कुलर टाइप था और मैक्रोस्प्लैंकिक डाइजेस्टिव टाइप था। इनकी बॉडी के फीचर्स भी ऐसे होंगे, लीन एंड टॉल, इस तरह से। तो Roston एंड Viola के बाद मॉडर्न साइकोलॉजिकल व्यू आता है। मॉडर्न साइकोलॉजिकल व्यू में ये दो तरह से डिवाइड करते हैं इसे। एक है बॉडीली करेक्टरिस्टिक्स, शारीरिक गुणों के आधार पर, और दूसरा है साइकोलॉजिकल करेक्टरिस्टिक्स, मनोवैज्ञानिक गुणों के आधार पर। बॉडीली करेक्टरिस्टिक्स के अंदर दो सिद्धांत आते हैं मुख्य रूप से, Kretschmer और Sheldon का। वहीं साइकोलॉजिकल करेक्टरिस्टिक्स के अंदर Jung, Spranger, Holland, Friedman and Rosenman. इस सेशन में हम सिर्फ बॉडीली करेक्टरिस्टिक्स को ही डिस्कस करेंगे। तो Kretschmer को यहाँ पे देखते हैं। जो भी शरीर गठन के आधार पर, शरीर के आधार पर जब हम व्यक्तित्व की व्याख्या करने की कोशिश करते हैं शरीर गठन के आधार पर, तो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल थियरी। तो Kretschmer की भी कॉन्स्टिट्यूशनल थियरी ही है, शरीर गठन सिद्धांत। Kretschmer एक जर्मन साइकेट्रिस्ट थे, मनोचिकित्सक थे, और इन्होंने जो मनोरोगी हैं, जो मुख्य रूप से दो तरह के मनोरोगी, जो स्किज़ोफ्रेनिया जिनमें था मनोविदालिता, और दूसरा मैनिक डिप्रेशन था जिनमें उत्साह विषाद के जिनमें लक्षण थे, उस तरह के लोगों को इन्होंने ऑब्ज़र्व किया और उसके आधार पर इन्होंने चार तरह के अलग अलग टाइप्स को इन्होंने डिफाइन किया। उसमें है pyknic type, asthenic type, athletic type and dysplastic type. तो चार तरह के लोगों को इन्होंने, चार तरह के प्रकारों को इन्होंने बताया। तो ये टाइपोलॉजी हो गई, इसमें चार टाइपोलॉजी में चार तरह के टाइप्स ही इनके आते हैं। अगर पिकनिक टाइप है, पिकनिक टाइप को गोल काय या स्थूल काय कहा जाता है।
इनकी बॉडी जो होगी वो शॉर्ट एंड राउंड फिजिक होगा, छोटे मोटे गोल मटोल टाइप के लोग होंगे। वहीं इनकी personality अगर देखी जाए तो उसकी जो विशेषताएं होंगी वो socia sociable, jolly, easy going, good nature, जिसको कि इन्होंने साइक्लॉइड कहा। सामाजिक होंगे, खुशमिजाज होंगे, सरल स्वभाव के, अच्छे स्वभाव के लोग होंगे और ये साइक्लॉइड इन्होंने इसको कहा। वहीं अगर एस्थेनिक टाइप के लोग हैं, इनको लंबकाय या कृशकाय भी कहा जाता है। इनका जो शारीरिक गठन होगा वो टॉल होंगे, लीन एंड थिन होंगे, अंडरवेट होंगे, लंबे पतले चौड़े, लंबे होंगे, पतले होंगे, दुबले पतले से लोग, और इनके भार के हिसाब से, इनकी लंबाई के हिसाब से इनका भार कम होगा। वहीं इनके व्यक्तित्व के कुछ जो गुण होंगे, अनसोशियल, असामाजिक तरह के, शाय रहने वाले, शर्मीले टाइप के, रिजर्व रहने वाले लोग, और साथ साथ सेंसिटिव होंगे एंड पैसिमिस्टिक, भावुक और निराशावादी भी लोग होंगे, और इसको इन्होंने साइजॉइड कहा। वहीं तीसरा एथलेटिक टाइप, सुडौल काय या सुडौल काय या पुष्ट काय, सोमेटिक डिस्क्रिप्शन, बैलेंस बॉडी। इनका जो शरीर होगा उसमें मस्कुलर भी होगा, ना बहुत लंबे ना बहुत छोटे, एक मीडियम साइज, लेकिन इनकी जो बॉडी होगी बिल्कुल डील डॉल इनका बहुत अच्छा होगा, गठीला शरीर होगा। अगर इनकी personality कैरेक्टरिस्टिक्स कहें तो ऊर्जावान होंगे, एनर्जेटिक, ऑप्टिमिस्टिक एंड एडजस्टेबल, आशावादी होंगे और समायोजनशीलता का इनमें गुण होगा। वहीं डिस्प्लास्टिक टाइप, इनका सोमेटिक स्ट्रक्चर मिक्स टाइप होगा, मिक्स बॉडी, और इनके personality कैरेक्टरिस्टिक्स भी मिक्स्ड होंगे। मिक्स किसके? पिकनिक, एस्थेनिक और एथलेटिक टाइप के जो भी गुण हैं, जिस तरह की बॉडी है, उनको अगर मिक्स कर दिया जाए तो वो डिस्प्लास्टिक टाइप की personality बनाएंगे। इसका एक ड्रॉबैक रहा इस क्लासिफिकेशन का कि ये मुख्य रूप से उन लोगों पे बना था जिनको स्किज़ोफ्रेनिया था या फिर मैनिक डिप्रेशन, उत्साह विषाद था, मतलब दो तरह के इनको रोग थे जो कि मानसिक रोग थे, तो उस तरह के लोगों को ऑब्जर्व करके Kretschmer ने इस तरह का क्लासिफिकेशन दिया था। इसीलिए Sheldon ने और बाकी के साइकोलॉजिस्ट ने इसको रिजेक्ट किया, और Sheldon ने इसके बाद खुद अपना एक सिद्धांत दिया जिसको कि सोमेटोटाइप थ्योरी कहा जाता है। 1940 में इन्होंने 4000 कॉलेज स्टूडेंट्स को ऑब्जर्व किया और उनके शरीर गठन के आधार पर उनके टेम्परामेंट को देखा, स्वभाव को देखा। तो इन्होंने इसको तीन तरह के अलग अलग टाइप्स में डिवाइड किया, मीजोमॉर्फी, इंडोमॉर्फी और एक्टोमॉर्फी। तो इन टाइप्स में डिवाइड करना और शरीर गठन के आधार पर स्वभाव का जब इन्होंने सहसंबंध देखा तो सहसंबंध 0.78 से भी ज़्यादा था। इसीलिए इस सिद्धांत को काफ़ी रिलायबल माना जाता है, काफ़ी ज़्यादा विश्वसनीयता है इस सिद्धांत की। और इन्होंने तीन टाइप्स में डिवाइड किया, इसे हम डिस्कस करते हैं। मीजोमॉर्फी ये आयताकृति, आयताकृति इनका सोमेटिक डिस्क्रिप्शन है, स्ट्रॉन्ग मसल्स होती हैं इनकी, बॉडी अच्छी होती है, वेल बैलेंस बॉडी होती है, डेवलपमेंट अच्छा होता है, जिस अंतरांग है इनका विसरा वो भी अच्छा होता है, सोमेटिक स्ट्रक्चर भी अच्छा होता है। और इसको Kretschmer ने एथलेटिक टाइप कहा, एक बैलेंस बॉडी जहाँ पे होगी ना बहुत ज़्यादा बड़े ना छोटे, एक डील डॉल अच्छा मस्कुलर बॉडी, मजबूत शरीर, तो इसको इन्होंने मीजोमॉर्फिक कहा और या मीजोमॉर्फ कहा। और इसको इन्होंने Kretschmer के आधार पर एथलेटिक टाइप से ही ये मिलते जुलते हैं।
ठीक, वहीं इसके personality कैरेक्टरिस्टिक्स देखें तो इसको ये सोमेटोटोनिया कहते हैं। Craving for muscular activities, muscular activities के लिए काफ़ी लालायित रहते हैं। Loves risk and adventures, assertive and aggressive, risk लेना इनको पसंद रहता है, जोखिम भरे काम करने में खुश रहते हैं। वहीं ये बहुत दृढ़ निश्चयी भी होते हैं और आक्रामक भी होते हैं। ऐसे इंडोमॉर्फी, endomorphic, ये somatic description, short and round body, छोटे मोटे गोल मटोल होते हैं, highly developed viscera but weak somatic structure, अंतरांग होते हैं, काफ़ी मजबूत होते हैं। वहीं इनका जो सोमेटिक स्ट्रक्चर होता है वो काफ़ी वीक होता है, फैटी बॉडी, ढील डौल ऐसे ही रहता है। वहीं इनको अगर देखा जाए तो Kretschmer के हिसाब से ये पिकनिक टाइप की personality है। सोमेटिक स्ट्रक्चर, इनको personality कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इसको विसेरोटोनिया बोलते हैं। Easy going, sociable and affectionate. Easy going होते हैं, सरल स्वभाव के होते हैं, सोशिएबल होते हैं, आसानी से सामाजिकरण हो जाता है इनका, समाज के साथ घुल मिल जाते हैं और प्यार से रहते हैं, इंडोमॉर्फिक। इसके बाद आता है ectomorphic. Somatic description, tall and lean, लंबे पतले दुबले होते हैं, weak somatic structure and undeveloped viscera, like Kretschmer's type, asthenic type की तरह होते हैं। तो लंबे पतले हैं, ढीले ढाले दुबले पतले सोमेटिक स्ट्रक्चर, और उनका जो वेट होता है वो हमेशा इनकी हाइट के हिसाब से कम ही होता है, और इनके जो अंतरांग होते हैं वो भी क्या होते हैं, बहुत अंडर डेवलप्ड होते हैं या अनडेवलप्ड होते हैं। और इनको Kretschmer के हिसाब से देखा जाए तो एस्थेनिक टाइप के होते हैं। वहीं इनको Sheldon ने सेरेब्रोटोनिया बोला, इनकी personality कैरेक्टरिस्टिक्स को। पेसिमिस्टिक होते हैं, निराशावादी, असामाजिक होते हैं, अनसोशिएबल, शाई नेचर के होते हैं, शर्मीले, reserve and problem of insomnia, reserve रहते हैं, अपने तक ही सीमित रहते हैं, उनको अनिद्रा की भी शिकायत होती है। तो इस तरह से यहाँ पर मॉडर्न व्यू पॉइंट में Sheldon और Kretschmer को यहाँ पे इन्होंने लिया हुआ है personality की Type theories में, और वहीं हम Hippocrates, Roston और Viola को भी इसके अंदर लेते हैं। तो इस सेशन में इतना ही। नेक्स्ट सेशन में हम jung और उसके साथ में जितने भी हैं Spranger, Holland और Friedman and Rosenman को वो डिस्कस करेंगे। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।